ईमान, उम्मीद, मोहब्बत ये तीनों मिल जाएं तो हो जाती हैं Roshan Rahain, Roshan Rahain, Roshan Rahain, Roshan Rahain, Roshan Rahain, Roshan Rahain.
जब Roshan Rahain है तो उस पर कैसे चलना है? जी हाँ, खुशी से हमद के गीत गाते हुए और उसकी राह में आगे बढ़ते हुए। प्रोग्राम Roshan Rahain के साथ मैं हूँ प्रोग्राम की मेज़बान Meena Pervez और आज हमारे साथ मेहमान शख्सियात हैं Rehmat Raza और सनी जेराल्ड। दोनों का ताल्लुक पाकिस्तान ही से है, लेकिन अभी दूर देश में रहते हैं। वापस आए रिश्तेदारों अजीज़ों से मिलने, तो हमने सोचा कि हम भी प्रोग्राम Roshan Rahain में इन्हें दावत दें और इनसे बहुत कुछ सीखें, बहुत कुछ जानें कि किस तरह ये अपने आप को खुदावंद की हम्द व सताइश के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। Rehmat Raza शायर भी हैं और कारोबारी शख्सियत, इसी तरह सनी जेराल्ड भी कारोबार से ताल्लुक़ रखते हैं। तो हम आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं।
Sister, thank you very much कि आपने हमें इनवाइट किया। हमारे लिए ये बड़े एज़ाज़ की बात है कि आपने हमें इस लायक समझा।
सनी जेराल्ड, हम आपको भी प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं।
Thank you miss.
तो Rehmat Raza, क्या काम है जो आप वहाँ करते हैं अमेरिका में?
सबसे पहले तो मैं खुदा का शुक्र करता हूँ जो हमें वारसपुरा से, उस बस्ती से जहाँ कोई बंदा आए तो पुलिस वालों से डरता रहता है, <laughs> एक ऐसा इलाका था, लेकिन खुदा का शुक्र है कि उसकी नज़र हुई तो 1998 वो हमें अमेरिका ले गया। तो इसमें खुदा का एक ख़ास मकसद था जो वो हमसे लेना चाहता था। फिर ये शायरी का जो जैसे आपने बताया कि ये भी एक रूह की ग़िज़ा और जज्बात की अक्कासी है। अल्फाजों की जंग ख़यालात का मरकज़ होता है। दिल को छू लेने वाले एहसासात का नाम शायरी है। बज़रिया शायरी में छुपे हम अपने जज्बात का इजहार गीतों के ज़रिए खुदा की हम्द सना करते हैं। तो जब मैं उधर पहुंचा तो उस वक्त मेरी एक घंटे की छः आवर मैं पे पे लगा था। तो मैं सबसे पहले एक अमेरिका की बात आपको बताऊं, लोगों के जहन में है कि पता नहीं उधर पैसे जो हैं वो पता नहीं कैसे इकट्ठे करते हैं, लेकिन एक घंटे के छः डॉलर में घर भी चलाना, और अपने गरीब बहन भाइयों की खिदमत भी करना।
शायद दरख्तों पर हैं। <laughs>
सनी उस वक्त गया नहीं था भी, तो मैंने इससे कहा था भी जब भी किसी बेवा या यतीम बेटी की उधर शादी या ज़रूरत हो किसी को तो रिफ्यूज़ नहीं करना, जहेज़ में या जो भी हम कर सकेंगे हम करेंगे। तो मैं ये कोई अपने नाम की खातिर नहीं बताना चाहता हूँ, इसमें खुदा का एक मकसद था कि वो हमें लेके जाए और हम किसी गरीब बहन भाइयों के काम आ सकें।
सनी, आपका जाना हुआ रहमत रज़ा के वसीले से, इनके बाद आप अमेरिका गए?
जी, मेरी जो बड़ी खाला, जो मामू की बड़ी बहन है, उन्होंने अप्लाई किया था मुझे। तो फिर रज़िया मरियम भट्टी, तो उन्होंने सारी काविश थी उनकी। वो 2011 में आए थे, तो 2013 में मैं उधर चला गया था। फिर
रहमत रज़ा, हम जानना चाहेंगे कि आप चर्च की खिदमत किस तरह कर रहे हैं?
मैं United Christian Church Dallas Texas में तकरीबन 20 साल से उसी चर्च में हूँ। तो खुदा का शुक्र है कि हमारे खुदा के खादम हैं उधर पास्टर विल्सन मंसूर, पीएचडी हैं वो, और उनकी काविशों से दो एकड़ लैंड लेके हमने ख़ुद अपनी कलीसिया ने अपनी मदद आपके तहत चर्च और फेलोशिप हॉल बनाया है। फेलोशिप हॉल में तकरीबन 500 से लेकर 700 लोगों तक की कैपेसिटी है और चर्च में हमारे जो रजिस्टर्ड ख़ानदान है वो 85।
तो क्या सभी ख़ानदान फिर आते हैं और हम करते हैं?
एवरी संडे हमारे चर्च में तकरीबन दो से ढाई सौ तक लोग होते हैं और बुध को हमारी क्वायर होती है और मुख्तलिफ तकरीबन हर दिन में बाइबल की क्लासेस होती हैं।
एक शायर होते हुए आपने कितने गीत कलीसिया को दिए हैं?
मेरे छः सीडीज़ आ चुकी हैं, जिसमें गुलाम अब्बास, मोहम्मद अली, रोमा कैरोलिन और परवेज़ फ़िदा और खुर्रम सलीम और तकरीबन चार गीत मैंने गाए हैं।
बहुत से गीतों के खालिक और अपनी आवाज़ से भी खुदा उनकी हम्द व सताइश के सिलसिले को रहमत रज़ा ने जारी रखा है। सनी, आपके कारोबार के बारे में जानना चाहेंगे, आप क्या करते हैं?
मेरा कारोबार ट्रांसपोर्टेशन से है। जो आ, एक वेबसाइट है मेरी अपनी ख़ुद की, जराड लीमो सर्विस के नाम से, तो उस पर ऑनलाइन बुकिंग आती हैं जो भी, तो हम उनको ट्रांसपोर्टेशन प्रोवाइड करते हैं। और जो भी अमेरिका के या डैलस में जो लोग बाहर की सिटी से आते हैं तो वो कोशिश करते हैं कि हमारी ब्लैक कार जो है वो हायर करें, तो वो हाई लग्जरी है, तो जैसे वो आते हैं तो हम उनको एयरपोर्ट से पिक करते हैं और प्राइवेट जेट से, और जिधर उन्होंने जाना होता है उनका वो ड्राइवर को आगे बता देते हैं, तो ऐसा ट्रांसपोर्टेशन के साथ है।
आपको भी बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ी होगी वहाँ पर कारोबार शुरू करने में, सेटल होने में।
जी, मेहनत करनी पड़ती है। अगर आपका आपके इरादे नेक हों तो आप आगे जाते हो। लेकिन मेरे पास प्रॉब्लम ये थी कि मैं उधर कोई पार्टी में नहीं गया, और जितना मैंने काम किया वो कोशिश की कि पाकिस्तान घर को पालना है, किचन चलाना है, तो उसके लिए मुझे बहुत मेहनत करनी पड़ी उधर। और अभी भी जब मैं काम करता हूँ कभी कभी तो बाईस तेईस घंटे काम करता हूँ स्ट्रेट।
क्या समझते हैं अगर पाकिस्तानी यहाँ पर रहकर ज़्यादा मेहनत करें, इतने इतने घंटे काम करें, तो क्या वो अपने ख़ानदान की कफ़ालत नहीं कर सकेंगे?
उधर का आई थिंक कुछ एटमॉस्फेयर ही ऐसा है कि हर टाइम बंदा काम की सोचता है और बिज़नेस की सोचता है, आगे बढ़ने की सोचता है। इधर लोग जो हैं वो भी कोशिश करते हैं, लेकिन कुछ गवर्नमेंट लेवल पे और कुछ हमको जो साथ मिले होते हैं वो भी नहीं पुश करते पॉजिटिवली। काफ़ी ज़्यादा नेगेटिविटी रह रह जाती है, जैसे कहते हैं यार रहन दे तेरे को नहीं होना। उधर कोई ये नहीं कहता, उधर पुश करते हैं और ये कहते हैं you can do it man, do it right now, as soon you can do.
ऐसा ही है Rehmat Raza कि वहाँ नौजवान ज़्यादा मेहनत करते हैं,
जो मेहनत की बात है तो मैं आपको बताऊं कि मैं पाकिस्तान में लेथ मशीन का काम करता था। पहले एम सी पी वेबडा में, फिर बाद में एक मशीन हमने बनाई वीट थ्रेशर। तो 1978 में हमारी मशीन ने प्रेसिडेंट अवार्ड हासिल किया, जो मैं जनरल ज़िया के हाथ से लेके आया। उस वक्त सवार खान जो होते थे ये गवर्नर थे। मेहनत इधर भी हम करें, लेकिन हमारी नौजवान नस्ल जो है बग़ैर मेहनत के आगे बढ़ना चाहती है, शॉर्टकट मिल जाए।
कुछ शॉर्टकट्स मिल जाएं, जल्दी से हम तरक्की कर लें।
हाँ जी, मैंने काफ़ी नौजवानों के लिए लिखे हैं, खुदा का शुक्र है अब काफ़ी नौजवान मेहनत कर रहे हैं एजुकेशन में, कंप्यूटर में, तो ये बहुत अच्छी बात है।
क्या समझते हैं तालीम का फुकदान रहा है?
तालीम और हार्ड वर्किंग जो है, अभी जो मेरा भाई है अभी वो तीन साल पहले गया है ट्वेंटी सिक्सटीन में। तो ट्वेंटी सिक्सटीन में जब वो उधर गया था तो इवन ना इंग्लिश आती थी, अपनी ज़ुबान नहीं है। तो अभी उसके पास तीन साल में वो वो भी रात दिन मेहनत करता है। कभी कभी जब काम पर जाता है तो छब्बीस से अट्ठाईस घंटे काम करता है स्ट्रेट शॉट। उसमें दो घंटे की ब्रेक लेता है, नैप लेता है गाड़ी में, फिर काम करता है।
तो काम करके आज उसके पास तीन गाड़ियाँ और हो गई हैं। अगर कुछ लोग इधर करते हैं, एक दिन काम करोगे आप तो अगले दिन का वो खा लेते हैं अगले दिन, फिर अगले दिन छुट्टी कर लेते हैं। हम जो हैं वो हम छब्बीस, सताईस, अट्ठाईस घंटे भी काम करते हैं स्ट्रेट। फिर अगर यही काम इधर हम लोग करेंगे तो हमें आई थिंक सक्सेस ज़्यादा जल्दी में, यही शॉर्टकट है, ज़्यादा मेहनत करना शॉर्टकट है।
कामयाबी का शॉर्टकट सनी जराल बता रहे हैं यही है कि बहुत ज़्यादा मेहनत करें, दिन रात मेहनत की मिसालें दे रहे हैं और इनसे सीखने की ज़रूरत है। Rehmat Raza, आपका तारुफ एक शायर का भी है, तो एक शायर होते हुए हम देख रहे हैं कि आपने अभी तो दो किताबें हमारे पास हैं, लेकिन इससे ज़्यादा लिख चुके हैं। कुछ इंतखाब सुनाइए हमें।
सिस्टर थैंक यू. जैसे कि आप सब जानते हैं कि मौसीकी और शायरी ये रूह की ग़िज़ा हैं।
बिल्कुल।
जब तक खुदा आपको अल्फाज अता नहीं करता आप लिख नहीं सकते, ख़ासकर मसीही गीतों के लिए। तो मैं तो समझता ये हूँ कि काबिलियत क्या थी मेरी, मैं लिखता कुछ निसाब में, दस्ते गैब ही लिखवाता रहा मुझसे इस किताब में। मैं तो बर्तन था मिट्टी का, ना इस्तेमाल के काबिल, कीमती ख़जाना यस्सु रखता रहा जस्ते खाक में। तो एक गीत है मेरा कि सलीब मसीह पर मुझे नाज है, मेरी बरकतों का यही राज है।
हालेलुया।
इसी ने मिटाए हैं मेरे गुनाह, ये चारागर मेरा दमसाज है। वो उल्फत का पैकर, वो नूर खुदा, उसका निराला हर अंदाज है। किसी भी मैं मुश्किल से डरता नहीं, ये मेरे मसीहा का एजाज़ है। रज़ा ये करम भी तो तेरे मसीहा का है, अगर तेरी गज़लों में परवाज़ है।
बहुत खूब, बहुत खूब।
तो ये खुदा की अता है। अभी कोई तकरीबन तीन साल पहले जब मैं इसराइल गया तो मैंने वहाँ आके एक गीत लिखा जिसे मैंने और इंडिया के एक गुलकार है शशि सांगा, उसने गाया।
जी जी,
उसकी शायरी पंजाबी कुछ ऐसे है कि यस्सु मेरी ज़िंदगी ते यस्सु मेरी जान है, यस्सु मेरी ज़िंदगी ते यस्सु मेरी जान है, ਉੱਚੀ ਉਹਦੀ ਜ਼ਾਤ ਤੇ ਉੱਚੀ ਉਹਦੀ ਸ਼ਾਨ ਹੈ। ਦੌਲਤਾਂ ਤੇ ਸ਼ੋਹਰਤਾਂ ਯਿਸੂ ਮੈਨੂੰ ਦਿੰਦਾ ਏ, ਤੇ ਹਰ ਵੇਲੇ ਯਿਸੂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦਾ ਏ। ਯਿਸੂ ਹੀ ਰਹੀਮ ਏ ਤੇ ਯਿਸੂ ਰਹਿਮਾਨ ਏ, ਉੱਚੀ ਉਹਦੀ ਜ਼ਾਤ ਤੇ ਉੱਚੀ ਉਹਦੀ ਸ਼ਾਨ ਏ। ਘਰ ਬਾਰ ਮੈਨੂੰ ਯਿਸੂ ਆਪਣਾ ਵਿਖਾਇਆ ਏ, ਘਰ ਬਾਰ ਯਿਸੂ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣਾ ਵਿਖਾਇਆ ਏ, ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਬਪਤਿਸਮਾ ਲਿਆ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਦਵਾਇਆ ਏ। ਮੇਰੇ ਜਿਹਾ ਬਣ ਜਾਈਂ ਉਹਦਾ ਫਰਮਾਨ ਏ, ਉੱਚੀ ਉਹਦੀ ਜ਼ਾਤ ਤੇ ਉੱਚੀ ਉਹਦੀ ਸ਼ਾਨ ਏ। ਖਾਲੀ ਉਹਦੀ ਕਬਰ ਦਾ ਨਜ਼ਾਰਾ ਮੈਂ ਵੀ ਕੀਤਾ ਏ, ਤੇ ਰਜ਼ਾ ਦੇ ਗੁਨਾਹਾਂ ਦਾ ਕਫਾਰਾ ਯਿਸੂ ਦਿੱਤਾ ਏ। ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਯਿਸੂ ਦੀ ਤੇ ਯਿਸੂ ਸੁਲਤਾਨ ਏ, ਉੱਚੀ ਉਹਦੀ ਜ਼ਾਤ ਤੇ ਉੱਚੀ ਉਹਦੀ ਸ਼ਾਨ।
बिल्कुल, यीशु मसीह हमारा निजात दहिंदा, हमारा खालिक, हमारा मालिक है, ऊंची उसकी शान है और लाजिम है कि हम वो जो नूर है उसके पीछे चलें और रोशनी पाएं। Rehmat Raza और Sunny Jerad से बड़ी अहम बातें हो रही हैं, इनके तजर्बात से हम सीख रहे हैं कि इन्होंने कैसे जद्दोजहद की और आगे बढ़े। ब्रेक पर जाने का टाइम है और जब वापस आएंगे तो हम Rehmat Raza से सुनेंगे कि वो शायर कैसे बने। लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।
Thanks for watching. Please like this video and comment below. For watching our more videos and latest programs, do not miss to subscribe our YouTube channel. For more notifications, click on the bell icon. You can also follow us on PMI TV official on Facebook.